हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं EMF and potential difference of a cell. Cell का ईएमएफ क्या होता है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। ये क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का एक टॉपिक है ईएमएफ ऑफ अ सेल, जिसका फुल फॉर्म है electromotive force. इसे शॉर्ट फॉर्म में ईएमएफ भी कहते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब हम कोई एक्स्ट्रा सर्किट के अंदर सेल का यूज़ करके उसे कंप्लीट सर्किट बनाते हैं तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन कंटिन्यूसली क्या होने लगते हैं, फ्लो होने लगते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन है ये कैथोड से एनोड की ओर फ्लो करते हैं। साथ ही साथ यदि हम सेल के अंदर की बात करें तो सेल के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट आयन है वो फ्लो करते हैं कैथोड से एनोड की ओर। जो आयन्स हैं वो किधर होंगे, कैथोड से एनोड की ओर। जबकि जो केटायन होंगे, जो एनायन है वो कैथोड से एनोड की ओर और जो केटायन है वो एनोड से कैथोड की ओर फ्लो होते हैं। अब यहाँ पर आप देखें कि कंटिन्यूसली जो चार्ज का जो फ्लो है वो क्या होता है, हमेशा सर्किट के अंदर चार्ज के फ्लो होने के कारण जो इलेक्ट्रिक करंट है, जो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्लो होने लगती है, क्योंकि चार्ज के फ्लो होने के कारण ही करंट फ्लो होता है। तो इस वर्क को, ये जो प्रोसेस है चार्ज के फ्लो होने की, इसे फ्लो कराने के लिए, चार्ज को फ्लो कराने के लिए एक वर्क जो है वो होता है, या हम बोल सकते हैं काम होता है। काम, अब जो चार्ज को फ्लो कराने का काम कौन करता है, तो यहाँ पे एक पावर है, एक एनर्जी है जो क्या करता है, इस चार्ज को फ्लो कराता है। अब ये काम कौन करता है चार्ज को फ्लो कराने का, तो सेल करता है। सेल के अंदर एक ऐसी एनर्जी होती है जो क्या करती है, इस चार्ज को फ्लो कराने का काम करती है। अब ये जो एनर्जी है, ये एनर्जी कहाँ से आती है, तो ये जो एनर्जी है ये केमिकल रिएक्शन होती है। किसके बीच में, इलेक्ट्रोलाइट हमने पढ़ा था कि एक सेल के अंदर जो लिक्विड सॉल्यूशन होता है या डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है, ये क्या कहलाता है, इलेक्ट्रोलाइट कहलाता है। अब ये जो केमिकल इलेक्ट्रोलाइट के अंदर जो केमिकल रिएक्शन होती है ये क्या करती है, एनर्जी जनरेट करती है। किसके अंदर, सेल के अंदर। अब यही एनर्जी क्या करती है, चार्ज को सर्किट के अंदर फ्लो कराने का काम करती है। हम बोल सकते हैं the energy imparted by the cell in flow of a unit charge in the complete circuit inside the cell and the external circuit is called electromotive force of a cell. कि एक ऐसी एनर्जी सेल के अंदर एक ऐसी एनर्जी का बनना जो क्या करे, यूनिट चार्ज को कंप्लीट सर्किट में यूनिट चार्ज को फ्लो कराने का काम करे। यूनिट चार्ज मतलब एक चार्ज, है ना, तो उसे ही क्या कहा जाता है, उस एनर्जी को ही हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिव, electromotive force कहते हैं, ईएमएफ। अब ये जो है ईएमएफ जो है सेल का, इसे जनरली ई से रिप्रेजेंट करते हैं और मान लेते हैं कि ये जो एनर्जी है ये कितना काम करती है, डब्ल्यू जूल काम करती है, वर्क करती है। कितना वर्क कर रही है, डब्ल्यू जूल वर्क कर रही है। या हम ये बोल सकते हैं कि डब्ल्यू जूल वर्क करने के लिए इतनी एनर्जी सेल क्या करता है, जनरेट करता है। साथ ही साथ कितने चार्ज को फ्लो कराता है, तो क्यू कूलाम को ये क्या करता है, फ्लो कराने का काम करता है। तो हम बोल सकते हैं the E M F of the E M F of cell is E equal W upon Q. ये क्या हो गया, फार्मूला हो गया किसका, electromotive force का। The unit of E M F is joule per coulomb, JC inverse और वोल्ट। क्या फार्मूला होगा, जेसी इनवर्स इसका यूनिट है और वोल्ट भी इसे हम बोल सकते हैं। If 1 joule energy imparted by the cell in the flow of 1 coulomb charge in a circuit, the EMF of a cell is said to be 1 volt. 1 volt equal 1 joule upon 1 coulomb. In other word, जब कोई भी करंट नहीं फ्लो हो रहा, when no current is drawn from the cell, the potential developed between the electrode of the cell due to the chemical reaction in it, it called EMF. जब कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा हो तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है, जब भी कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा हो फ्रॉम सेल से, कोई ओपन सर्किट, सर्किट जो है यदि ओपन है तो पोटेंशियल डिफरेंस जो को डेवलप होता है कहाँ पे, इलेक्ट्रोड के बीच में केमिकल रिएक्शन के कारण, ये ही पोटेंशियल डिफरेंस क्या कहलाता है आपका, ईएमएफ कहलाएगा। ठीक है, तो पहली जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो सेल है, ईएमएफ जो ईएमएफ जो है सेल का, वो इलेक्ट्रोड के नेचर पे और इलेक्ट्रोलाइट के नेचर पे डिपेंड करता है, जो सेल के अंदर भरा हुआ है या उसके अंदर रखा हुआ है। ये कोई इस पे डिपेंड नहीं करता है कि इलेक्ट्रोलाइट कितना है, इलेक्ट्रोड का साइज़ क्या है, इलेक्ट्रोड के बीच की डिस्टेंस कितनी है, डिफरेंस कितना है, ये इसके ऊपर डिपेंड नहीं करता। अब हम बात कर रहे हैं terminal वोल्टेज की कि terminal वोल्टेज क्या होता है। तो terminal वोल्टेज क्या है, when current is drawn from a cell or a circuit is allowed to flow in a cell, मतलब कि सर्किट है, when current is drawn, From a cell or circuit is allowed to the flow in the cell, the potential difference between its electrode is called terminal voltage of a cell. कि जब भी कोई करंट जो है वो सर्किट के अंदर फ्लो कर रहा है या सेल के अंदर फ्लो कर रहा है, तो ऐसा पोटेंशियल डिफरेंस जो उनके इलेक्ट्रोड के बीच में आता है वो क्या कहलाता है, terminal वोल्टेज कहलाता है। यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है और ईएमएफ में करंट फ्लो नहीं होता है। ईएमएफ में जब करंट फ्लो नहीं होता है तब जो इलेक्ट्रिक जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है वो ईएमएफ कहलाता है। लेकिन जब करंट फ्लो हो रहा हो एक्सटर्नल सर्किट में, क्लोज सर्किट में, तब वहाँ पर terminal वोल्टेज आता है, है ना। तो एक हमारे लिए एक, एक ये डिफरेंस भी है जिसे हम आगे पढ़ेंगे। तो in other word the energy imparted, ऐसी एनर्जी बनना by the cell in the flow of the unit charge, जो क्या करे एक्सटर्नल सर्किट। एक्सटर्नल सर्किट का मतलब ये कि जो वायर वाला जो सर्किट होगा वो सेल के अंदर वाला सर्किट नहीं, सेल के बाहर वाला सर्किट, उसके अंदर जो जो चार्ज यूनिट चार्ज को फ्लो कराने के लिए जो वर्क होगा, जो एनर्जी यूज़ होगी, वो एनर्जी ही क्या कहलाती है, terminal वोल्टेज कहलाएगा। वो क्या करेगा, उसको चार्ज को फ्लो कराने का काम करेगा। इसीलिए डब्ल्यू डैश से डिनोट किया है। आगे देखते हैं तो इसका फार्मूला क्या होगा, V equal W dash upon Q. इसका वोल्टेज जो है, जो एसआई यूनिट है वो क्या है, जैसी इन्वर्स है, इसे भी हम जैसी इन्वर्स से डिनोट कर सकते हैं जूल पर कूलम, और वोल्ट से भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम समझना होगा कि ईएमएफ जो होता है वो ज़्यादा होता है terminal वोल्टेज से, है ना। आगे हम देखेंगे इसके डिफरेंस के अंदर, आगे हम देख रहे हैं डिफरेंस दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं electromotive force की। तो electromotive force क्या है, डेफिनेशन है इसकी कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है जब सर्किट हमारा ओपन होगा और जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा वो आपका ईएमएफ कहलाएगा। दूसरा ये कि ईएमएफ जो है वो इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के नेचर पे डिपेंड करता है। फिर जो ईएमएफ है करंट का, जब करंट फ्लो करता है तब जो ईएमएफ होगा वो terminal वोल्टेज से ज़्यादा होगा। फोर्थ पॉइंट की यदि हम बात करें तो जब हम चार्ज कर रहे हो सेल को तब ईएमएफ कम हो जाता है और terminal वोल्टेज बढ़ जाता है। फिफ्थ पॉइंट की यदि हम बात करें, जब करंट फ्लो नहीं कर रहा हो तो ईएमएफ और terminal वोल्टेज दोनों सेम हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं terminal वोल्टेज के पॉइंट की, क्योंकि हम डिफरेंस की बात कर रहे हैं दोनों electromotive force और terminal वोल्टेज की। तो terminal वोल्टेज का जो है, यहाँ पर जब सर्किट क्लोज होगा तब जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा वो क्या कहलाता है, terminal voltage कहलाएगा। terminal जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो क्या कहलाएगा आपका? terminal वोल्टेज कहलाएगा, है ना। इसे पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ सेल भी बोलते हैं। दूसरा पॉइंट ये कि यहाँ पर जो terminal वोल्टेज है वो रेजिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करता है, वहाँ पर इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के नेचर पे डिपेंड कर रहा था। थर्ड पॉइंट में यहाँ पे क्या है कि जब भी करंट फ्लो होता है तो terminal वोल्टेज जो है वो ईएमएफ से कम होता है, और ईएमएफ में क्या होता है कि जब भी करंट फ्लो होता है तो ईएमएफ बड़ा होता है terminal वोल्टेज से। फोर्थ पॉइंट देखें तो terminal voltage is greater than its EMF during charging a cell. जब हम सेल को जब चार्ज कर रहे होते हैं तब terminal वोल्टेज ज़्यादा हो जाता है ईएमएफ से। ईएमएफ वाले पॉइंट में पॉइंट नंबर फोर में अपोजिट है। जब करंट नहीं फ्लो हो रहा हो तब terminal वोल्टेज जो है वो ईएमएफ के इक्वल हो जाता है। तो यहाँ पर अभी हमने देखा कि ईएमएफ क्या होता है, terminal वोल्टेज क्या आता है, और डिफरेंस देखा अभी हमने कि दोनों के बीच।